दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Headphones के बारे में और ये जो earbuds आती हैं इनके बारे में। ईयरपीस बोलते हैं, वायरलेस ईयरपीस बोलते हैं, earbuds बोलते हैं, गट्टी बोलते हैं, डॉट बोलते हैं, जो भी बोलते हो आप। कौन सी इसमें बढ़िया होती है, इन दोनों चीजों में से कौन सी चीज गाना सुनने के लिए बढ़िया होती है और उसके पीछे का साइंटिफिक रीजन कि वो क्यों बढ़िया होती है, इससे मैं बात करने वाला हूं। सबसे पहले पकड़ लेते भाई हम Headphones को। बड़े होते हैं काफी, ये थोड़ा छोटा है, सोनी कंपनी का है ये। बड़े भी आते हैं, छोटे भी आते हैं, पूरा कान कवर करने वाले आते हैं, कान के ऊपर लगने वाले आते हैं, सॉफ्ट कुशन वाले आते हैं, हार्ड कुशन वाले आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि क्या-क्या फायदे हैं एक हेडफोन इस्तेमाल करने के। हेडफोन जो कि ईयरबड इससे पहले की खोज है। 1980, 1970 इस जमाने में जब कैसेट प्लेयर चला करते थे, वॉकमैन चला करता था सोनी का, तब बहुत ज्यादा पॉपुलर हुए थे ये। उससे पहले भी म्यूजिक सुनने के लिए इन्हीं का इस्तेमाल किया जाता था, वो बहुत बड़े होते थे। इनकी खास बात यह है कि ये आपके कानों को कंप्लीटली चोक नहीं करते। कई लोगों को ये प्रॉब्लम होती है कि वो ये लगाते हैं ना इनको, इनको कानों में अंदर घुसा देते हैं गट्टकों को, तो वो उसमें क्या होता है कि सफोकेशन महसूस होती है, आंखों से पानी आता है। ये चीज़ मेरे साथ होती थी। तो ये आपके कानों को पूरी तरीके से चोक नहीं करते। इनकी खास बात यह है कि बाहर की नॉइस आपके कान तक आने नहीं देते। अगर पूरा कान कवर करने वाला है हेडफोन है जो कि थोड़ा महंगा आता है, ध्यान देना कि जो हेडफोन बड़ा है यहां से और वो आपके पूरे कान को कवर कर ले रहा है अंदर, वो उतना ज्यादा महंगा होता है। इसलिए स्टूडियो के या मॉनिटरिंग के या जो और प्रोफेशनल Headphones आते हैं वो महंगे आते हैं और उनका ये जो कान वाला ये जो हिस्सा होता है ये बड़ा होता है। ये क्या करते हैं, आपके कान को अंदर रखते हैं और बाहर से पूरा लॉक कर देते हैं। इससे क्या होता है कि बाहर की आवाज अंदर नहीं आ पाती और कम वॉल्यूम में भी आप बहुत अच्छी साउंड एंजॉय कर सकते हैं। कम वॉल्यूम से ज्यादा अच्छा एंजॉय करने से यह फायदा होता है कि आपके कान खराब नहीं होते। जबकि बात करें इनकी, तो इन्हें जब आप कान में लगाओगे तो आपको बाहर की आवाज को कैंसिल करने के लिए आवाज बढ़ानी पड़ेगी। तो आप ये बेसिकली इसमें आवाज बढ़ाओगे तो ये आपके कान में ज्यादा लगेगी और आपके कान जल्दी खराब होंगे। जी हां, ज्यादा देर तक लाउड म्यूजिक सुनना कान में लगाकर आपके कानों को टेम्परेरी या परमानेंटली भी डैमेज कर सकता है। ये सिद्ध बात है, ये मैं ऑलरेडी पहले बता चुका हूं। अब इसकी एक नुकसान वाली बात भी है कि ज़्यादा लगा के रखो तो पसीने वगैरह आते हैं और आप इन्हें रनिंग करते वक्त, कोई फिजिकल एक्सरसाइज करते वक्त ज़्यादा देर तक नहीं पहन सकते। आपको इरिटेशन भी हो सकती है, आपके पसीने आ सकते हैं और स्वेटी हो सकता है। और ज़्यादातर ये जो Headphones होते हैं ये बल्कि होते हैं और इन्हें ऐसी जगह पर पहनना पॉसिबल नहीं हो पाता। यहाँ पर रोल आता है इन earbuds का, जिसे आप फिजिकल एक्सरसाइज वगैरह ये सब करते हुए आराम से पहन सकते हैं, वर्कआउट करते वक्त भी ये सब पहन सकते हैं अगर आपको लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए वर्कआउट करना है तो। ये कैरी करने में आसान होते हैं, ये पोर्टेबल होते हैं, इनकी बैटरी लाइफ भी बहुत अच्छी होती है। दोनों की आजकल बहुत अच्छी बैटरी लाइफ है। यहाँ मैं वायरलेस की बात कर रहा हूँ, स्टूडियो मॉनिटरिंग वो सब के लिए तो ये ज़्यादा बेस्ट रहता है। और अब बात करते हैं बेस किस में ज़्यादा बेटर होता है। देखो भाई, बेस तब बनता है जब जगह हो। आपने देखा होगा कि आपका जब वूफर वगैरह होता है तो इसमें एक वूफर जो होता है वो बहुत बड़ा होता है और उसमें जितना बड़ा होता है उसमें ढुमक ढुमक ज़्यादा होती है। ढोलक थोड़ी बड़ी होती है, उसमें ढुमक ढुमक ज़्यादा होती है। ऐसे ही हम बात करें ये इन earbuds की इनकी, तो इसमें ज़्यादा स्पेस नहीं होता ढुमक ढुमक के लिए, तो जो बेस आता है वो इसमें अच्छा नहीं आ सकता। ये फिजिक्स है, इसमें बेस अच्छा आपको नहीं मिल सकता। हालांकि आजकल तो बहुत मिलते हैं, बट इतना अच्छा बेस इसमें आपको नहीं मिल सकता। बेस आपको Headphones में ही ज़्यादा बेटर मिलेगा और कम आवाज़ में भी आपको बहुत ऐसा लगेगा जैसे मतलब डीजे चल रहा है, जैसे देसी भाषा में बोलते हैं। उस हिसाब से देखा जाए, साउंड क्वालिटी के हिसाब से देखा जाए तो Headphones क्लियर विनर है। यहाँ पर Headphones क्लियरली जीत जाते हैं आवाज़ की क्वालिटी और म्यूज़िक एंजॉय करने के उससे देखा जाए तो। दोनों के फ़ायदे और दोनों के नुकसान हैं, वो मैंने आपको साफ तौर पर बता दिया कि भाई इससे क्या फ़ायदा है, इससे क्या नुकसान है, इससे क्या फ़ायदा है और इससे क्या नुकसान है। बाहर जा रहे हो, ट्रैवल कर रहे हो, कैरी नहीं कर सकते बड़ी चीज़ें, रनिंग करनी है, earbuds. घर में बैठकर अच्छे से म्यूज़िक सुनना है, अच्छी साउंड क्वालिटी इंजॉय करनी है और कानों को भी थोड़ा आराम देना है, सफोकेशन होती है गट्टक लगा के, Headphones. आपको आंसर मिल गया होगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और प्राइसेस भी ऑलमोस्ट दोनों के सेम ही होते हैं, अब तो अलग-अलग क्वालिटी के आते हैं, ये भी आपको सस्ते मिलेंगे, महंगे मिलेंगे, ये भी आपको जो है सस्ते मिलेंगे, महंगे मिलेंगे, आप उसी हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपकी कोई राय है, अगर आप कुछ और सजेशन मुझे देना चाहते हैं या टेक्नोलॉजी के बारे में आप कुछ भी मुझसे पूछना चाहते हैं, आप कमेंट सेक्शन में ओपनली पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके कमेंट का रिप्लाई करूं, या तो मैं उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाऊं जिस कमेंट पर सबसे ज़्यादा लाइक्स होंगे और जो सबसे एक जेन्युइन क्वेश्चन होगा तो मैं उसके ऊपर ज़रूर बात करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। एथिकल हैकिंग और साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट है, अगर आप एक Ethical Hacker बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन Ethical Hacking Courses हैं जो आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.